So, नमस्कार दोस्तों, अधर आपका मेच है पर मेरा नाम है रिपूद अमन सिंग, मैंने भी टेक कर रगा है, फिरम IIT खौटी, आज का वीडियो थोड़ा सा हटके होने वाला है, क्योंकि देखो भाई, हमेशा IIT की बड़ाई ही चलती है, हर कोई IIT को प्रेज ही कर रहा होता साइनस है, जो जो चीजे हैं, वो है नीट हो गई और एक जेई, अभी अपन बात जेई की कर रहे हैं, जेई में जब भी आप बात सुनोगे तो IIT के लावा और कुछ सूसता नहीं है लोग को, ठीक है, अब 16 लाक एस्पिरेंट हर साल जेई का एक्जाम दे रहे हैं, जिसम मैं आपको बताने वाला हूं कुछ डाक साइड, तो सीट बेल्ट बाद लीजिए, क्योंकि अगर आप इस साल एडमीशन ले रहे हैं, या फ्यूचर में ले रहे हैं, तो ये भी चीज़ा आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि कोचिंग वाली ये नहीं बताएंगे, क्योंकि मुझे इतना पता है, 100% से, क्योंकि वाली इसलिए नहीं बताएंगे, उनका तो बिजनेस सी से चलता है, तो जितना आप प्रेस करेंगे, उत्ता बेटर रहेगा, ठीक है, तो चलिए, अब आपको थोड़ा सा डाक साइड भी दिखाएंगे, एक चीज़ रिमेंबर करिए, मैं IIT को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं, मैं जो रियालिटी है, वो ही बता रहा हूं, तो कमेंडर मुझे पता है, बहुत लोग कहेंगे, भाई, तेरा IIT नहीं निकला, तो तुने ये, अरे, भाई, मेरा अल्रड़ी निकल चुका है, पता नहीं कितने बेवकुफ लोग क्योंकि उनके थोड़े से फ्लॉज हैं, देखो भाई, फ्लॉज नहीं होते तो फिर ग्लोबल रेंक भी वन होती ना, IIT की सही बात है कि नहीं, अब ग्लोबल रेंकिंग में तो जाद अच्छा पर्फॉम नहीं करते हैं, 100 से 400 के बीच में रहते हैं, IIT की रेंकिंग, टॉ क्या फ्लॉज हैं, वो बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि जब आप मैंसे सोला लाग, मैंसे सिरफ सोला हजार लोग IIT जा पा रहे हैं, तो उस तो मतलब बात है न, एक परसेंट अगर जा रहे हैं, तो क्या उनको IIT ऐसा तोप लगता है, नहीं भाई, इतना भी तोप नहीं है, नॉर्मल ही है, चलिए, टाइम प्येस नहीं करते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं, ठीक है, पहले चीज़े मैं आपको बता दूँ, IIT बहुती अच्छे इंस्टिट्यूट है इंडिया में, याद खिए, यह बन अब बेस्ट इंजिनिरिंग कॉलेज हैं इंडिया में, इंडिया में बोल रहा हूँ, लाध एक चीज़ वर्ड पर फोकस कर रहा हूँ, इंडिया में, इंडिया में बेस्ट हैं थीक है, बट वल्ड में नहीं है तो उनमें ओवेसली फ्लॉज होँगे, तो उस वीडिए, इस वीडियो में आपको यही बताउँगा एउगा कि क्य सबसे पहला जब भी आप college में जाओ गया आपको बहुत ही आदा mental stress face करने को मतलब पढ़ेगा simple as that काफी mental stress रहता है college के अंदर ठीक है peer pressure भी काफी आदा रहता है ठीक है वहाँ पे survive करना इतना आसान नहीं है आप खुदी common sense लगाईए जब सिर्फ 1% selection rate है तो सब हुशयार लोग ही जा रहे होंगे IAT के अंदर ठीक है अब आपको topper के अंदर भी topper मिलेंगे ठीक है topper versus topper वाला scene मिलेगा IAT के अंदर ठीक है कोई योगा महराश्ट का topper कोई योगा बिहार का topper कोई योगा UP का topper सब कहाँ चलेगा IAT के अंदर तो obviously जब IAT के अंदर जाओगे तो ऐसा तो है नहीं competitive environment खतम हो जाएगा वहाँ भी लोग लड़ते हैं ठीक है first year में लड़ते हैं branch change के लिए ठीक है और second year में placement के लिए लड़ाई शुरू हो जाती है तो यह सब चलता रहता है मतलब CPI किसकी जब आएगी तो काफी जब mental stress रहता है और एक चीज़ ज़्याद है कि यह 70% तो पढ़ाई ही होती है IAT के अंदर आपका पूरा जो day है ना मैं बता रहा हूँ सुबह 9 से 6 वज़े तक का आपका पढ़ाई में क्लास लूम के रेक्चर्स में ही चला जाएगा बाकी 30% आपका मस्ती, मजाग और होस्टल में काम भी तो करना बढ़ता भाई खुद के कपड़े बागरा भी तो धोगे उसमें चला जाएगा तो ऐसा नहीं है कि IAT में आपको से लग रहा है तो यह वह ही है ठीक है ऐसा नहीं है लाइफ सेट नहीं होती वहाँ पे भी मेनद करनी पड़ती है बना आपकी भी जॉब नहीं लगेगी यह तो आपको पता होना चाहिए ठीक है और आपको continuously work hard करना पड़ता है चार साल किसना पड़ेगा कॉलेज में भी बना सर्वाइवी नहीं कर पाऊगे और भाई इसी के वैसे रिसेंट में सूसाइड की रेट भी भड़ते जा रहें जैसे आप देख सकती यह news आई है और मैं top IIT की बात कर रहा हूँ मदरास की बात है दिल्ली की बात है यह देखिए हैधराबाद मदरास ठीक है सारे टॉप ऐसे चोटे मोटे बाई नहीं बोल रहा हूँ तो यह सब एक्जिस्ट करता है मेरा खुद का लाइव एक्जामपन मेरे कॉलेज में चार साल के अंदर मैंने 2-3 केसे देखे थे सेम चीज के ऊपर तो कभी भी mental stress होना या तो आप मेर से बात कर लिजेगा या फिर अपने parents से बात कर लो मैं बता रहा हूँ पेरेंस की वाज़ेस इस stress है तो मेर से बात कर लेना पिर अपने senior हों से बात कर लेना ऐसा कदम मत उठाना जो कि आपके लिए गलती तो है और आपके पेरेंस को भी बहुत बुरा लगेगा अगर आप ऐसे करा तो कम से कम उनका तो सोच लिए ठीक है अब बात आती है दूसरी चीज़ पर ये तो चलो evergreen वो बात है दूसरी चीज़ है intoxication और addiction वगेरा भाई ये सब तो clearly banned है सही बताऊं तो college में clearly banned है mentioned है कि ये करते पकड़े गए तो आपके ऐसी तैसी हो जाईगी college की तरफ से ठीक है मतलब college वाले तो रस ticket भी कर सकते हैं आपको इतना रहता है लेकिन बाई जो चीज़ ban है ऐसा हो नहीं सकता कई नाम है तो इस सब में भी जुगार चलती रहती है ठीक है और महीं दर बाद ये campus में banned है ठीक है आप campus के बाहर कितना पी रहे हैं क्या पी रहे हैं उससे घंटा फरक नहीं पड़ता college को ठीक है और लोग smuggling भी कर लेते हैं फिर college के अंदर ठीक है और वैसे तो IAT काफी strict action लेता है लेकिन आपको ये आराम से लोग पीते वे मिल जाएंगे दारू पीते वे ठीक है तो ये तो बहुती common scene रहता है IAT के अंदर इधर अपना आपकी भुद्धी काम आने चाहिए कि आपको ये सब करना है की नहीं करना है तो भईया करो मेरा के जा रहा है ठीक है उसमें पैसा भी आपका खर्चोगा प्लस पैसा तो जाए गई प्लस आपकी health की वे ऐसी तैसी अलग से होगी ठीक है तो ये आप देख लीजिएगा ठीक है तो ये सब ऐसे तो band है बट लोगे पास तरीके तो होती है तीसरी चीज़ आते corruption ऐसा तो हो नहीं सकता भाई कोई सरकारी चीज़ हो और corruption ना हो बिलकुल नहीं हो सकता तो yes, corruption is there also in IITs ठीक है बट हाँ मैं इसके उपर comment नहीं कर सकता क्योंकि मुझे exact cases नहीं पता हो मैंने जादा research भी नहीं करी हो में पर proof भी नहीं है अब जो लोग के पास proof था के इस लड़ रहे होंगे ये सब कर रहे होंगे लेकिन हाँ मुझे पता है 100% corruption free तो नहीं हो सकता कोई भी IIT लिखके ले लिजिए वनना IIT आज जो है उसके 2X होते अगर corruption नहीं होता तो मैं बता रहा हूँ ठीक है अब बाद आती है ragging और PDP के बारे बें ठीक है देखो बाई ये तो आपको मानना पड़ेगा कि ragging के cases अब कम हो गएं काफी आदा कम कर दिये गएं ठीक है नामते अगर आपने नहीं सुना तो ठीक है वैसे तो IIT के अंदर बहुत ही band है तो strict action लेते हैं अगर इनना news मिल जाती है तो आपको resticate वगएरा भी कर सकते हैं आगर आप किसी junior की ragging ले रहे हैं बट होती तो है बाई ठीक है इतनी extreme नहीं होती लेकिन कुछ cases में extreme ragging की cases भी है तो obviously extreme का कोई case बन जाता है और chill है मामला तो शायद नहीं होगी वैसे मेरा जो मानना है मैंने जितना देखा है इतना तो नहीं होता जितना मैंने अपना IIT का देखा है ठीक है तो ऐसा तो बिलकुल नहीं होता कि बहुत जादा extreme हो तो मेरे साब से काफ यादा improvement है इतर याद अखिए सब लोग discriminant नहीं करते हैं तो जिसकी mentality खराब है वो करते हैं ठीक है reserve candidates obviously इसके भागीदारी बन जाते हैं ठीक है इनी को सब सहना पड़ता है और ऐसा नहीं है बहुत सारे cases IIT Delhi देख लीजी IIT Delhi में तो खूब ऐसा case हुग है इवन IIT कानपूर में भी ये सब case काफी देखने गए थे recently ठीक है न्यूज में भी आया था बहुत जादा ठीक है बट हाँ ये case rare ही होते हैं और मैंने ऐसा कुछ case IIT गौटी में तो नहीं देखा ठीक है जो मैंने personally देखा है लेकिन होता तो है बहुता तो होगा ठीक है हाँ अब आता है छटा point 100% success rate नहीं हो कि आए 89% placement हो रहा है 83% हो रहा है चलो इसमें तो माल लेते हैं थोड़ा recession का हाथ है ठीक है लेकिन इसमें तो नहीं था recession ठीक है तो लगवा 5-10% B.Tech के student भी jobless है ठीक है तो ये सही है अभी news आ रही थी कि 50% आ है एटेंस jobless है ये फेक है बाई मतलब वो तो कच्रा ही news है मैं अल्रेडी बताती है कि वो क्यों कच्रा है लेकिन आप 5-10% कर तो रहता है ठीक है B.Tech वाल होगा याद है ठीक है और ऐसा नहीं है कि IIT में आप चले गए तो आपकी life set है क्योंकि वहाँ पे भी hard work करना पड़ता है आपकी success के लिए आपको खुद महाँ पे जाके करना पड़ता चला जा रहा है तो मतलब B.Tech का तो फिर भी decent है लेकिन जैसे ऐसे आप नीचे आ रहे हो higher studies के लिए वो और थोड़ा बेकार होता जा रहा है placement का ठीक है अब बात आती है वो जो मुझे सबस्यादा जिस चीज से problem लगती है वो कि यह outdated courses ठीक है जिस भी branch में आप है वो ऐसे नहीं है ना ideal case नहीं है ठीक है placement oriented ही है बाई college भी मैं बता रहा हूं इन नहीं आपका placement लगा की नहीं वह थादा मेंटर कर जाता है हां research का भी है ऐसा तो नहीं है zero है बट वही है limited है B.Tech के student भी कमी कर रहे है research ठीक है पर हां मेरे कुछ दोस्ते हैं जिन्होंने यह field choose कराए and they are proud of it ठीक है तो देख लीजिए अगर आपको interest बहुत hardcore लाए करता है तो करिए वरना तो मैं आपको बताना चाहरा हूं कि course तो outdated ही है सब branches में चाहिए वो CS ले लो mathematics ले लो कुछ भी ले लो और जो आप सीखते हो college में मुझे तो नहीं लगता हो और real life में बढ़ करना पड़ेगा ठीक है एक चीज़ या दखिए IIT में ऐसा नहीं है कि flaws नहीं है बट अभी भी यह best institute है अब आप इसके नीचे जाओगे NIT में flaws बढ़ जाएंगे ठीक है और इसके नीचे और जाओगे जैसे state government colleges में वहाँ flaws और बढ़ जाएंगे ठीक है तो यह तो IIT का scene था बाई जितना नीचे आप जाओगे और बढ़ते जाएंगे flaws प्राइवेट की तो आप मेरा मुह अद खुलवाईए प्राइवेट में तो और खतरनाप चीज़े होती है ठीक है उसके ऊपर कभी अपन बाद में व जैसे कुछ लोग वीडियो बनाते है ना IIT IIT इतना नहीं होता बाई ठीक है नॉर्मल है बाई मेरे को पता है जब मैं कॉलेज गया था क्योंकि मुझे ऐसी लग रहा था कि IIT ना जाने क्या होगा बट नॉर्मल है बाई तुमें दो तीन दिन मान नॉर्मल ही लगने हाँ IIT में जाके अगर आप हार्डवर्ग करते हैं तो एक काइंड ऑफ शॉल्ट कट ठीक है आपको एक हैड स्टार्ट मिल जाता है आपके करियर में आपकी लाइफ में और कॉन्फिडेंस उपर हो जाता है आपका ठीक है और वही बात अगर आपका NIT है तो थोड़ा सा है हार्डवर्ग आपको एक्स्टा लगए क्योंकि जेही में थोड़ी से आपकी कसर रह गई हो हो सकता है आपकी किस्मत थोड़ी गरबड रह गई हो बाकि ऐसा नहीं है बहुत सारे NIT बन IIT से बेटर परफॉर्म कर रहे हैं तो ऐसा बात नहीं है कि आपको IIT नहीं मिला तो जिन्दगी में ही खतम हो गई अब आपका जिन्दगी का सबसे बड़ा रिग्रेट रही रह गया है ऐसा नहीं है बाई move on करिए क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिरफ IIT जाने वाले ही successful हो रहे हैं और लोग भी हो रहे हैं ठीक है और average student भी IIT जा सकता है मेरे बहुत सारे जो दोस्ते हैं वो average students ही थे ठीक है तो excuse मत बनाना यह जो मैंने वीडियो में बता दिये कि यह 10 चीज़े खराब हैं बाकी 90 तो अ में को तो भाही जाना है क्योंकि उसदर 10 चीज़े नहीं उसदर 100 चीज़े खराब हैं मेरे को सब खराब चाहिए ठीक है तो यह excuses मत बनाना कि IIT में 10 चीज़े खराब हैं इसलिए मैं IIT नहीं जाऊंगा देखो भाई दिल से पूछो ठीक है पढ़ाई करी होगी तो अंदर रहो कि भाई तुने पढ़ा है की नहीं यह अपने आपको जूटा दिलासा मत दो कि बुक सामने रखी है मेरे बैटाओं और मन में कुछ और चला है मेरे पढ़ाई की एक्टिंग कर रहा हूँ और पढ़ाई नहीं होरी इससे तुम्हारा ही नुकसान है ठीक है तो पढ़न झाल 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 झाल